दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Gazab Samachar में। दोस्तों अगर आप Tejaswi के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि यहां हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर किस तरीके से यहां Ieshaan और Pratik sehajpal दोनों ही गिड़गिड़ा रहे हैं यहां Tejaswi के सामने कि वो उन्हें सेफ करें। दरअसल हम आपको बता दें कि जिस तरीके का ये नॉमिनेशन टास्क है, इसमें यहाँ दो दो कंपटीटर को आमने सामने रखा गया है और Ieshaan और Pratik दोनों आमने सामने हैं और इन लोगों को घर वालों को कन्विंस करना है कि आप प्लीज़ हमें सेव करिए नॉमिनेशन से। इस पर यहाँ Ieshaan जो है सबसे पहले Tejaswi के पास पहुंचते हैं और उसके बाद आप तस्वीरों में देख ही सकते हैं वो यहाँ गिड़गिड़ाते हुए नजर आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मैं Pratik की तरह खामखा की फाइट्स नहीं करता हूँ, मैं अगर कोई मुद्दा सही है उसी पर बोलता हूँ, तो मैं जो है कहीं ना कहीं उससे ज़्यादा डिजर्विंग हूँ। और इसके बाद यहाँ pratik sehajpal जब उनके पास पहुँचे हैं तो उन्होंने कहा है कि मैं जो है यहाँ हर मुद्दे पर अपनी राय रखता हूँ, मैं टास्क में अच्छा करता हूँ, मैं जो है किसी मुद्दे पर यहाँ अपने आप को बैकआउट नहीं करता और जो ड्यूटीज़ है वो मैं बढ़ चढ़ कर करता हूं। जी हाँ, तो इस तरीके से यहाँ नॉमिनेशन से सेफ होने वाले टास्क में ये दोनों कंटेस्टेंट Tejaswi से यहाँ भीख मांग रहे हैं कि आप प्लीज़ हमें सेफ कर दीजिए। जी हाँ, तो इस तरीके का है वाक्य। दोस्तों इस पर आपकी क्या राय, आपके क्या है विचार, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपनी राय जरूर दें। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।